पाकिस्तान के प्रधान मंत्री 56 देशों को इखटा करेंगे और भारत के खिलाफ कश्मीर का मुद्दा उठाएंगे भारत ने भी जवाब दिया है एक संस्ता है जिसका नाम है Organization of Islamic Corporation इसके अंदर 56 देश शामिल हैं और क्योंकि कश्मीर के अंदर मुस्लिम रहते हैं इसलिए कश्मीर का मुद्दा वहाँ पर उठाने की बात कही गई है हलांकि इसमें दम कितना है वो जान लेते हैं OIC का ये जो सेशन है ये पाकिस्तान के अंदर होस्ट किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान सेकुलर कंट्री नहीं एक इसलमिक कंट्री है और यहाँ पर उन्होंने इसके जवाब में इंडिया ने कहा है कि इन जो टेरिरिस्ट एक्टर्स को OIC के अंदर बोलने के अनुमती दी जा रही है ये बहुत ही गलत परंपरा है वैसे देखा जाये तो OIC एक सांपरदायक संस्ता है क्योंकि एक ही सांपरदायक के लिए ये बनी है उनकी गलतियों के बारे में यहाँ पर चर्चा नहीं होती मगर उनके खिलाफ जो करते हैं उनकी ही यहाँ पर चर्चा होती है भारत के अंदर हुरियत एक सेपरेटिस्ट और्गिनाइजिशन है जो की ये चाहती है कि कश्मीर भारत से अलग हो जाए यहाँ पर भी बहुत दोगुलापन है इ पारत के अंदर से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया था, केवल और केवल संप्रदाय के हिसाब से बना हुआ ये स्टेट था, उस समय इंडिया नैशनल कॉंग्रेस ही एक पार्टी थी और उसने ये धर्म के नाम पर देश के तोड़ने की सुईकारता भरी, साथी के अंदर 56 कंट्रीज वेसे 55 बची हैं, उनको ये बात अच्छी दरीके से पता है, कि ये कश्मीर के कागज भारत के पास हैं, पाकिस्तान के पास नहीं है, हुरियत का जो चीफ है, ये पैसे खाकर पाकिस्तान का जंडा फहराते हुए पकड़ा गया था, और इसलिए इस समय ये जेल इंडोनेशिया, ये कंट्रीज के फोरण मिनिस्टर वहाँ पर नहीं पहुँच रहे, मैं तो पूर्ण इसलिए है, क्योंकि इंडोनेशिया वर्ल्ड की सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड मुस्लिम कंट्री है, और मौरोको वो जगह है, जहां पर IOC की शुरुआत की गई हुआ ये था कि OIC की शुरुआत की गई थी, मौरोको के अंदर और मौरोको के अंदर किसलिए की गई थी, इसका एक ही कारण था, सबसे बड़ा कारण अलग सा मास, अब समय के साथ क्या होता है कि OIC जो की मौरोको के अंदर बनी थी, वो खुद ही इसराइल के साथ में इसके साथ ही क्या होता है OIC को साओधी अरेबिया के अंदर इसका हेड़कॉर्टर्स है और आप देख सकते हैं कि इसराइल के साथ में साओधी के रिलेशन्स बहुत बढ़ चुके हैं इतने बढ़ चुके हैं कि वो इरान के विरुद्ध इसराइल की आइरन डॉम है और कई सारे लोगों को गोली मार देता है बहुत ही गलत घटनाती सब विरोध करते हैं सब कहते हैं कि भटके वे नौजवानों को रस्ते पे लाने के लिए जरूरी है कि उनको पढ़ाय लिखाया जाए ये बात OIC पर भी लागू होती है OIC जो काम करता है उसका पता उसक इसे लिखी होती है लेटस रिपोर्ट में क्या लिखा है वो देखिए पूरे विशुभर के अंदर जो भी होता है उसको ISP करके एक प्रिफिक्स देते हैं इसको लगता है शायद इसलामोफोबिया का एक प्रिफिक्स है और हर एक घटना का यहाँ पर जिकर होता है जर्मन की तो इसके अंदर रिपोर्ट होनी है और भारत के अंदर क्या रिपोर्ट हुई है भारतवासी समझेए यहाँ पर एक रिपोर्ट डाल रखी है कि बैंगलूरू के अंदर एक पुलिस वाले ने एक मुस्लिम को पकड़ा और उसको मारा पीटा और उससे पैसे की डिमांड की यानि कि ये इस्लामोफोबिया है दो दिन के बाद में जब OIC कश्मीर का डिसकेशन करेगी उससे पहले पूरे विश्व भरक के अंदर कश्मीर फाइल्स धूम मचा रही है कश्मीर फाइल्स एक ऐसी फिल्म है जो कि पाकिस्तान का पूरा रोल दिखाती है कश्मीर के पाकिस्तान के एजेंटों ने किस प्रकार से हिंदूों के खिलाफ कई सरे बयान दिये यहाँ पर एक और चीज़ है जिसको OIC को समझना चाहिए कि इसलामोफोबिया का असल में पीछे कारण क्या है FBI जो है वो United States का है यहाँ पर आप अगर जाएंगे तो Most Wanted Terrors की लिस्ट म प्रदाय के अंदर गलत लोग निकल आते हैं जो कि community का नाम खराब करते हैं OIC की website के उपर अगर आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर आपको हजार तरीके की चीज़ें मिल जाएंगी कि Muslims के उपर क्या हो रहा है मगर Muslims क्या कर रहे हैं इसके बारे में कहीं नहीं मिलेगा सा चाइना की विदेश मंत्री को वहाँ पर special guest के तोर पर बुलाया जा रहा है वही चाइना जो कि Muslims के बारे में अलग-अलग जगे से बायकॉट जेल रहा है और पूरे विश्व के अंदर इस बात का डंका बज रहा है कि ऐसा जो country कर रही है वो तो पूरा विश्व कर ही नही भारत की तो संस्कृती ये सिखाती है कि अपने बच्चों को गलत काम करने से रोको किसी को परिशान करने से रोको महिलाओं को बराबरी का दर्जा दो ताकि कुछ development हो तुमारे देशों के अंदर भी नमस्कार धन्यवाद जैहिंद